एक कहावत अपने सुना होगा कि सीखने का कोई उम्र नहीं होता और मार खने का कोई टाइम नहीं होता तो आप कुछ भी सीख करकेंगे तो कभी ना कभी आपको काम में जरूर आएगा इस वीडियो में हम जानेंगे जो हम घर में घर बनाते हैं तो उसमें जो कॉंक्रिट लिए कोईसी भी क्यूविक फूट का तो इस वीडियो में हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो सबसे पहले हम जान लेते हैं हम अगर यहां पर एक छाद लिया है जो पचास फीट चौड़ा है और आसी फीट लंबा है और जो रूप है वह पांच इंच का थिकनस होता है मतलब पांच इंच हम लोगों को मिनिमाम थिकनेस करना चाहिए जो अब छाद बनाते हैं छाद का कॉंक्रेट करते टाइम उससे कम थिकनेस नहीं करना चाहिए ठीक है तो मैं यहां पर पांच इंच लिया हूँ और उसके बाद जो मिक्स्चर यूज करना चाहिए ओ है एम 20 का मिक है to cement a cement is to send to a cement aister sand is to stone जिसको aggregate भी तो मैं स्टवन लेग रहा हूं तो ईजो रेशियो होता है वह है 1 is to 1.5 is to 3 आताब इक से आनम लिगों को mix करना चाहिए खीक Подलब एक ट्ली एक टिना आगर हम सिमेंट लेत्म करते हैं तो उसमें जिदेड्ट दीना बालु मिक्स करना चाहिए और 3 टीना पत्तर मतलब जिस्टोन कीवस करते हैं वह मिक्स करना चाहिए तो डूप कितnings करना बहुत ही तब होता है क्योंकि जो लेबर काम करता है वह ड़े टीमा मतलब ही और कंद यह चाहसाब प्राप्लेम होता है हाफ टीना तो उसको हम इसको डाव से खुझे करते हैं धूसर अगर सबसेफ गुना करेंगे तो दोघ्तिन सिम्यंट में Pharmulet मतलब पत्थर चीफ्स होता है वो मिक्स करना होता है यह M2MT के स्टेंडर मिक्स्टर है हम घर का छाद या रूप या पिलर विम में इस मिक्स्टर को यूज करते हैं तो अभी आते कैलकुलेशन में कि कितना कैलकुलेट मतलब टोटल छाद का क्यूबिक पीट कितना हो रहा है जो मतलब बैग आता है बैग की सबसे तो अभी कैलकुलेटरेशन में आते हैं तो जो सीएप टी होता है चाहत का मतलब क्यूबिक फीट टोटल तो उसको इसको ऐसे CFT कहते हैं उसको जो फर्मुला होता है वोता है length into breadth into height L into B into age इसको short में L into BH ये हमारा length है तो इसको यहां से आप L लिख सकते हैं ये हमारा breadth है 50 मतलब जो breadth है मतलब लंबाई चौड़ाई और height height तो हम लोगा यह है 5 इंच तो इसको age लिख सकते हैं तो इसको हम यहां से L को लिखेंगे 80 इंच गुना बी breadth है 50 foot इसको 50 लिखेंगे और यहां पर एक problem है यहां पर जो यहां पर the width stylist में है यहां पर देखिये height जो है इंच में है तो मैंकूध में convert करना होगा तो इसको convert करने का process यह है तो यहां पर देखिये 5 इंच और पर इंच को ऐ explo weißझ में लिखते हैं और जो width है इसको single lot में लिखते हैं तो मैं वालगा समझाने कर लिए इंज में लिख रहा हूं तो इंज को सबसे भेले फीट में करना होगा 5 इंज होता है किसी भी इंज को फूत्भ मेंfun 그러니까 करने लिए इसको 12 डिवैड करना होता है तो 5 डिवैड 12 यह फीट में आ जाएगा ठूल उसको ऐसे आप क्यालकुलोटर से कर सकते हैं तो मैं क्यालकुलोटर से कर लेता हूं तो यहां से देखिए क्यालकुलोटर से करेंगे 5 डिवाइड 12 ठीक है तो जो आ रहा है 0.4166 ठीक है मतलब 0.4166 यह है मेरा फीट ठीक है तो इसको हम यहां पर लिखेंगे 5 इंच का तो यह ही आ रहा है तो इसको हम यहां पर लिखेंगे 0.4166 यह है आपका टोटल है मेरा cft जो क्यूबिक फीट हम कहते हैं ठीक है तो इसको अगर आप सबसे ख़ब को गुणा करेंगे तो टोटल छाद का बॉल्यूम निकल जाएगा तो इसको 80 गुणा 50 गुणा 0.4166 मतलब 1.6666 1666 गुबिक फीट तो पॉयंट को लाश्ट में नहीं लेंगे कुविक फीट थीक है क्यूबिक फिट और सी एफटी भी लिख सकते हैं इसको ठीक है तो यह टोटल हम लोग का छाद का वॉल्यूम है तो जो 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 जुट्रूथ होगा मतलब मिक्सचर सिमेंट बालो पतर का वो जुट्रूथ होता है उससे वान पॉइंट फॉर से गुना करेंगे तो उतना हम ल लेते हैं टोटल कॉंक्रीट है लिक्यूर्ड होगा वह वान पॉइंट फाइफ फॉर मतलब डेढ़ गुना से भी थोड़ा ज्यादा जो रूत होता है जो ठीक है जो रूत होता है उना 1666 मतलब छाद कर टोटाल जो वॉल्यूम है उतना ठीक है तो इसको हम गुना कर लेते है तो यहां पर 1666 मेरा कल्कॉटर में है इसको 1.54 से गुना कर लेंगे तो टोटल जा रहा है 2566 यह भी क्यूबिक फीट में है क्यूबिक फीट इतना टोटल हम लोग का यह कॉंक्रेट का मिक्स से ज़रूत होगा तो अगर आप चाते हैं तो मेरा इस सोब क्यूबिक फीट में कर रहा हूं आप चालेंगे तो में भी कर सकते हैं तो यह आगे टोटल क्यूबिक फीट आगे ठीक है अभी जो सेंड बालू पत्थर और सिमेंट का जो जो जोरूत होगा उसको इस रेशियो से यहां से निकलना है ठीक है तो टोटल जो रेशियो है 2 इस टू 3 इस टू 6 ठी करेंगे तो इसको 11 से डिभाइड करना है ठीक है तो यह आपसे 2.666 डिवाइड 11 करेंगे तो बहु ठीक है शोर चैक किया अभी जो बालू का जरूत हो है सबसे होले सी मेंट सेमें सेमें का कैलकूलट कर लेता हूं तो पर इस वैज ए सब्राइडाएं माल जरोगाथ होता हूं हें Eh यहां पर जो माने होगा वह थे ९ा मैंने कालकूलेट कर लिए 2 t till 3 से गुना करना है थीक है तो या 233 तो इसको गुना कर लेते हैं तो इन्टू 233 मतलब 466 कुईबिक फिट का हम लोग का सिमेन का जरूत है थीक है वो 3 से 233 से गुना करना है तो 3 इंटू 233 से गुना करना है मतलब 699 699 cubic feet जो CFT भी लिख सकते हैं इतना हम लोग का sand का जोरोत होगा ठीक है और जो stone है जिसको aggregate कहता है या पत्थर कहता है है वो हम लोगा जोरोत होगा 6 से यहां पर तो यहां से डिकते हैं तो यहां से दाग देता हूं यह ठीक है यह सही यह ठीक है तो समझें रहें तो 6 into 233 तो यह आएगा 6 into 233 शे तो जो बालू पत्त तो हम लोगों है से मिल जाता है यह तो कोई बात नहीं 699 और यह 1398 1398 से यह से मार्कें मिलता है लेकिन जो सिमेंट मिलता हो तो से से मार्कें में मिलता हो बैग से मिलता है एक बैग का 50 किलो का बैग आता है इसको बैग में करेंगे तो इसको 466 को 1.25 से डिवाइड करेंगे क्योंकि एक बेग का 1.25 cft होता है तो इसको 466 डिवाइड 1.25 मतलब भार है 372 332 बेग मतलब कॉंक्रीट करने के लिए 332 बेग सिमेंट का जोर्ष होगा तो इस तरह के वीडियो के लिए हमारे आपको कुछ समझ में प्रॉब्लम है तो वीडियो को रिवाइंड करके देखिए आपको पूरा समझ में आ जाएगा